हेलो एवरीवन एंड नमस्कार सभी को। आज हम लोग Quadratic equation द्विघात समीकरण चैप्टर फोर class 10 के maths का हिंदी मीडियम वाले के लिए मैं उनका थ्योरी लेकर आ रहा हूँ कि ये आप अगर देख लेते हो 15 से 20 मिनट तो आप अपने पूरे क्वेश्चंस को Quadratic equation या द्विघात समीकरण जिसे बोलते हैं आप इजी से सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए पहले हम जानते हैं कि क्वाड्रेटिक या इक्वेशन या द्विघात समीकरण किसे कहते हैं कि जिसका एक बहुपद होता है जिसका घात अगर दो हो, क्या पावर दो है, तो उसे क्या कहते हैं, द्विघात बहुपद कहते हैं। और उसकी तुलना शून्य से करने पर वो क्या बन जाता है, द्विघात समीकरण हो जाता है। मीन्स की वैसा equation a x square plus b x plus c equal to zero हो, ठीक है, a x square plus b x plus c ये बराबर जीरो हो और के रूप में लिखा गया है समीकरण, जहां ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं और आपका ए बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये आपका द्विघात समीकरण कह कहेंगे कि आपका इस फॉर्म में हो a x square plus b x plus c is equal to zero के रूप में लिखा गया समीकरण, जहां ए बी सी आपका क्या हो, वास्तविक संख्या, और ए आपका जीरो नहीं हो तो उसे हम क्या कहेंगे, द्विघात समीकरण कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपका बी और सी जीरो हो सकता है, बी और सी जीरो हो सकता है, लेकिन आपका ए जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया two x square plus three x plus six is equal to zero, ये क्या हो गया, द्विघात समीकरण हो गया, ठीक है। Next three x square plus six plus six is equal to zero, ये भी क्या है, आपके द्विघात समीकरण है। फिर दूसरा तीसरा एग्जाम्पल लेते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर, ये भी क्या है, द्विघात समीकरण है। तो इसे हम द्विघात समीकरण को सॉल्व करने के लिए तीन विधि से हम जानते हैं। तीन विधि में आपका जो पूर्ण वर्ग बनाने की विधि अभी आप लोग को हटा दिया गया है, तो हम यहाँ पे सिर्फ क्या पढ़ेंगे, गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि और आपका क्या पढ़ेंगे, द्विघाती सूत्र विधि पढ़ेंगे, द्विघाती सूत्र विधि पढ़ेंगे। इसको बोलते हैं आपका विकर्ण फार्मूला, ठीक है। ये आपको से ये दोनों से हम सॉल्व करना सीखेंगे। तो Quadratic equation आपको समझ में आ गया कि द्विघात समीकरण किसको बोलेंगे, द्विघात समीकरण किसको चेक करेंगे कि आपको सॉल्व करके क्या a x square plus b x plus c equal to zero हो जाए, तो ये आपका क्या कहलाएंगे, द्विघात समीकरण कहलाएंगे, जहां पे आपका ए जीरो नहीं होना चाहिए और बी सी आपका जीरो हो सकता है। समझ आ गया। एक्स यहाँ पे चर है और ए बी सी जो है आपका क्या, ए बी सी आपका अचर है, ए बी सी आपका क्या है, अचर है, ए बी सी क्या है, अचर, और एक्स आपका क्या है, चर है। समझ आ गया। गुणनखंड विधि, गुणनखंड विधि आप पहला विधि देखते हैं सॉल्व करने का पहला, ठीक है, पहला विधि आपका क्या कहलाता है, गुणनखंड विधि से सॉल्व करते हैं। मानो कि आपका इक्वेशन क्या दिया हुआ समीकरण a x square a x square plus b x plus c equal to बराबर जीरो। तो चरण वन, पहला जो चरण करना है क्या, ए और सी का गुना करने पर हमें एच प्राप्त होता है। मानो कि ए और सी को गुना किए तो क्या मिला, H प्राप्त हुआ। तो दो संख्याएं निकालिए जिनका गुणनफल h तथा योगफल b होता आता है। तो h को आप ऐसे गुणनफल में बनाना है कि ठीक है, दो संख्या ऐसे निकालना है h का कि गुना करने पर h का गुणनफल हो जाए, ठीक है, और जोड़ने पर योगम योगफल उसका क्या हो जाए, योगफल या घटा के या जोड़ के आपका b आ जाए, तो उसे हमें करना है। ठीक, इस तरह से तोड़ना है। फिर तीसरा चरण आपको क्या करना है कि आ दो संख्या a तथा b भी हो सकती है, या संख्या आपका क्या a तथा b भी हो सकती है, या कोई और जैसे p comma q, p comma q भी हो सकता है। फिर आपका माइनस में भी हो सकता है, प्लस में भी हो सकता है, ये आपके सिचुएशन के हिसाब से डिपेंड करेगा। फिर चरण फोर में क्या बोलता है, मध्य पद को उन्हीं दो संख्याओं के रूप में विभक्त करके समान गुणनखंड एक साथ ले ले। अब मध्य पद जो है बी एक्स को, अब इसे क्या दो संख्या जो अभी आप निकाले ना गुणनफल किसका, एच का, दो संख्या जो किसके बराबर गुणनफल एच के बराबर आ रहा था, तो उसके बराबर में हम क्या करेंगे, उसी के जैसा हम लिख देंगे, ठीक, बी मध्य वाले को विभक्त करके, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे, जो कॉमन आएगा समान गुणनखंड को एक साथ ले लेंगे, जो समान गुणनखंड है उसको एक साथ ले लेंगे। अंत में हमें दो रैखिक समीकरणों का क्या करेंगे, गुणनखंड प्राप्त होगा, जिसकी तुलना शून्य से करने पर हमें x के मूल्य प्राप्त होंगे। अंत में हमें क्या, दो रैखिक समीकरण, दो रैखिक समीकरण एक चर वाला प्राप्त होगा और उसे हम क्या करेंगे, शून्य से तुलना करने पर हमें क्या x का वैल्यू मूल्य मिल जाएगा। समझ में आ गया। ये था आपका गुणनखंड विधि। ये क्या था, गुणनखंड विधि था। क्या था, गुणनखंड विधि, ठीक। अब आता है दूसरा क्या, द्विघाती सूत्र विधि। क्या आते हैं, द्विघाती सूत्र विधि आता है, तो इसे बोलते हैं क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। क्या दिया हुआ है, a x square plus b x plus c equal to zero दिया हुआ है। तो चरण वन में क्या करना है, ए बी सी को उनको चिन्हों के साथ ले, ए बी सी जो है आपका उसके चिन्ह के साथ लेना है, अज्ञात करें। आप क्या होता है कि x कैसे निकालेंगे, ये फार्मूला आपको याद रखना के पड़ेगा, क्या, minus b plus minus under root b square minus four a c by बटा टू ए, दो इंटू ए, ठीक है, दो गुना ए। फिर चरण थ्री में क्या करना है, एक्स इजिकल टू एक बार प्लस ले लेना है, एक बार माइनस लेना है। एक्स इजिकल टू क्या हो जाएगा, minus b plus under root b square minus four a c by बटा टू ए, अथवा दूसरा जो आपका हो जाएगा एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, minus b minus under root b square minus four a c by two a, by two a, ठीक है। या एक्स के दो मूल्य है, इन इनका मान प्राप्त करें और यहाँ से क्या हो जाएगा, प्राप्त कर लोगे। तो ये द्विघातीय सूत्र अगर आपको याद है तो आप ये आसानी से द्विघात समीकरण का आप क्या मूल्य निकाल सकते हैं, ठीक है। तो फैक्टराइजेशन गुणनखंड विधि और द्विघाती सूत्र विधि दोनों आपके आसान विधि हैं। चलते अब आगे की ओर।
यहाँ पे बोलता है क्या कि मूलों की प्रकृति, नेचर ऑफ रूट्स जानेंगे। क्या होता है डिस्क्रिमिनेंट, विवक्त विक्त कर, विक्त कर, ठीक है, विविक्त कर होता है डी। क्या डी बराबर होता है B square minus four A C. क्या होता है, आप ए बी सी लिख लोगे ना, A x square plus B x plus C equal to zero था, वहां से हम क्या ए बी सी साइन के साथ ले लेंगे। फिर डी आपका जो है विविक्त कर है, विविक्त कर इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट। तो B square minus four A C D निकल गया। डी क्या है यहाँ पे विविक्त कर है या निश्चित करता है कि द्विघात समीकरण के मूल वास्तविक है अथवा नहीं तथा मूल भिन्न है या समान, ये हमें पता करने में विविक्त कर का एक निश्चित करता है। अगर d बराबर जीरो, अगर d बराबर जीरो हो गया तो दो समान वास्तविक मूल होंगे, जो वास्तविक मूल होगा और दोनों क्या समान होंगे। अगर d greater than zero, d जो है जीरो बड़ा हो गया किससे, जीरो से, तो दो जो आपके वास्तविक मूल होंगे और दोनों कैसा होगा, भिन्न होगा, अलग अलग हो गए। अगर d less than zero means कि जीरो से छोटा, जो d आप निकाले वो जीरो से छोटा हो गया तो उसके कोई वास्तविक मूल नहीं होंगे, उसके दो भिन्न क्या हो जाएंगे, अवास्तविक मूल होगा। ठीक है, वो आपके अभी नहीं, वो क्लास इलेवन में आपको पढ़ने को मिलेगा कॉम्प्लेक्स नंबर में। ठीक है, अब आता है कृपया ध्यान रखें, ये सब आपको ध्यान रखना है। द्विघाती सूत्र पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से प्राप्त किया गया है। जो द्विघाती, ये आपको पूर्ण वर्ग विधि, बस आपको फॉर्मूला याद रखना है। कोई भी बहुपद द्विघाती है या नहीं याद देखने के लिए बहुपद को सरल करके उसका सबसे बड़ा घात देखे या तय करें कि अगर कोई आपका बहुपद अगर क्या द्विघाती है या नहीं है, उसे देखने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा और घात देखना पड़ेगा कि सबसे बड़ा पावर अगर टू है, दो आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, द्विघाती समीकरण कहलाएगा। अगर शब्द प्रश्नावली में हल प्राप्त करने के लिए हमें पाइथागोरस प्रमेय, क्षेत्रफल, गुणनफल जैसे शब्दों पर ध्यान देते हुए द्विघात समीकरण प्राप्त करना होगा। प्राप्त किए गए हल सही है या नहीं देखने के लिए प्रश्न में दिए गए शर्तों के अनुसार जांच लें। ठीक है, क्या करो, x का वैल्यू जो आया वो जाके, x का जो मान आया वो जाके पुट कर दो इक्वेशन में। अगर जीरो बना दे रहा है तो आपका क्या समीकरण सही है, क्या सही है। समझ में आ गया, समझ में आ गया, समझ में आ गया तो बहुत अच्छा। और एक आपका और बता देते हैं आपके संबंध, ठीक है, आपके शून्यों के बीच का संबंध या मूल के बीच का संबंध। ठीक है, A x square plus B x plus C plus C बराबर क्या है, जीरो है। तो इसके मूल का संबंध देखेंगे, मूल का क्या देखेंगे, मूल का संबंध देखेंगे, मूल का संबंध देखेंगे। तो मूल का संबंध देखने के लिए क्या हो जाएगा, आपके मानो कि दो आपके इसके मूल हुए, एक अल्फा और एक क्या हुआ, बीटा हुआ, एक अल्फा हुआ एक बीटा हुआ। तो अल्फा प्लस बीटा अल्फा प्लस बीटा क्या होता है आपका माइनस बी बाई ए होगा, और आपका अल्फा इंटू बीटा, ठीक है, आप अगर गुणनफल, मूलों का गुणनफल अगर करोगे तो क्या आएगा आपका सी बाई ए आएगा, क्या आएगा सी बाई ए आएगा। और ठीक है योग, ठीक है, और अगर आपका मूलों का योग क्या आ जाएगा माइनस बी बाई ए आएगा, ये आपको याद रखना है। समझ आ गया? ये भी चैप्टर आपके खत्म हो गए, सिर्फ अब हम क्वेश्चंस करेंगे। Thank you.